नमस्कार दोस्तों फिर्श्न स्फवागत है आपका एक नए वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में हैं इन्फिनिक स्मार्ट फोर प्लस और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने mobile का pattern lock कैसे तोड़ सकते हैं और इसी तरह से आप अपने mobile का heart reset भी कर सकते हैं तो अब आपको क्या करना है power off करना है अपने mobile का अपने mobile का और इसके बाद आप इसको release कर देंगे और जब आपके सामने ये no command का option आजाएगा तब आपको क्या करना है ऐसे volume up button और power button को एक बर press करना है यहाँ पर मैंने power button और volume up button को एक साथ दबा की छोड़ दिया तो यहाँ पर इस type का option आजाएगा आपके सामने कभी कभी क्या होता है कि power off होने के बाद on हो जाता है दुबारा से तो यहाँ पर आपको क्या करना है दुबारा से वही process ट्राय करना है तो आपको क्या करना है volume down button से ऐसे नीचे लेकर आएंगे तो यहाँ पर आपको wipe data factory reset पे क्लिक करना है और power button से मैं select कर दूँगी और इसके बाद नीचे लेकर आएंगी volume down button से power button से select करना है और इस step का interface आने के बाद आपको क्या करना है reboot system now पे क्लिक कर देना है और power button से select कर देंगे इसे तो गाइस अगर आपने मेरे चैनल पर पहले बार विजिट किया है तो चैनल को subscribe कर लिजेगा साथ में bell notification icon को ज़रूर तबाईएगा ताकि मेरे आने वाले updates आपको मिलते रहें तो यहाँ पर आपका mobile start होने में 4-5 मिनिट का वक्त लग सकता है तो यहाँ पर आपका mobile start हो चुका है आप इसको normally start कर लेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपसे कोई भी pattern password नहीं मांगा गया है और आपका mobile start हो गया है तो इस step से आप अपने mobile का pattern lock तोड़ सकते हैं तो I hope guys यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा अगर वीडियो से related कोई query है तो नीचे comment section में पूछ लिजेगा तो चली मिलते हैं आपको एक next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार